हेलो दोस्तों, welcome to PWOnlyIAS। देखिए, UPSC के द्वारा जो सीएससी एग्जाम था उसकी 2022 की CUTOFF हमारे सामने है। यहाँ पर आप प्रीलिम्स, मेंस एंड फाइनल कितना स्कोर रहा वो भी हम देखेंगे। इसके साथ ही हमारी टीम के द्वारा last year CUTOFF predict करी गई थी कि एक्सपेक्टेड CUTOFF क्या हो सकती है प्रीलिम्स के मार्क्स की, तो वो भी मैं डिस्कस करूंगा कितना सही रहा प्रेडिक्शन या कितना खराब रहा। एंड साथ ही साथ आगे आने वाले साल के लिए हमारी क्या स्ट्रेटजी रह सकती है, कितने हमें क्वेश्चन अटेम्प्ट करने चाहिए, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। देखो, सबसे पहले तो आप यहाँ पर CUTOFF देख लीजिए। यहाँ पर देखो आप सभी कैटेगरीज का देख सकते हो, ठीक है। मैं थोड़ा यहाँ से स्टार्ट करता हूँ। जैसे आप जनरल के केस में देखिए तो प्रीलिम्स की CUTOFF गई है 88.22, उसी तरह से मेंस के अंदर गई है 748 एंड फाइनल जो CUTOFF है that is 960। तो अगर मैं सिर्फ प्रीलिम्स की बात करूँ ना तो आप यहाँ पे सभी कैटेगरीज का देख सकते हो 88.22, 82.83, तो इस तरह से ऑर्डर में यहाँ पे आप CUTOFF देख सकते हो। अब नोटिस कीजिए कि यहाँ पर ना ये जो CUTOFF है अब 88 के आसपास गई है, तो कहीं ना कहीं आप नोटिस करो कि 88 मार्क्स लाने के लिए हमें टोटल कितने नेट नेट क्वेश्चंस ठीक चाहिए होंगे, लगभग 45 क्वेश्चन। मैं स्ट्रेटजी डिस्कस करूंगा, पर ऐसा मत समझना कि 45 क्वेश्चन कर लूंगा मैं सही से तो हो जाएगा, नहीं, हमें अपनी स्ट्रेटजी को थोड़ा चेंज करना होगा। मैं समझाता हूँ कैसे। अब देखो यहाँ पर आप नोटिस करो, पिछले 3 साल की मैंने यहाँ पे आपके लिए CUTOFF लेकर आया हूँ। यहाँ 2022 में जो CUTOFF थी 88.22 जैसे हमने देखा, पिछले साल थी 87.54 एंड उससे पहले थी 92.51। अब हो क्या रहा है ना कि depending upon the difficulty level of the question and साथ साथ कितनी सीट्स हैं उस एग्जाम के अंदर, मतलब हर साल थोड़ा सीट्स ऊपर नीचे होती हैं, ठीक है, हर चीज़ कट आपका जो सी सेट है वो कितना डिफिकल्ट है, कितना ईजी है, क्या कहीं ऐसा तो नहीं जो 33% मार्क्स चाहिए लोग उसको अचीव ना कर पा रहे हों, उस हिसाब से CUTOFF ऊपर नीचे होती रहती है। कुछ साल पहले, 4-5 साल पहले ऐसा भी था कि कहीं ना कहीं CUTOFF 110 से 115 के आसपास जाती थी, पर आज के टाइम पर वैसा नहीं हो रहा। आज के टाइम पर CUTOFF कहीं ना कहीं 88 मार्क्स के आसपास है। अब ये तो चलो हमने बात कर ली कि कितनी CUTOFF गई है। अब डिस्कस करते हैं कि हमारी टीम के द्वारा क्या CUTOFF बताई गई थी, एक्सपेक्टेड CUTOFF। तो देखो पिछले 10-11 महीने पहले जब एग्जाम हुआ था उस टाइम मैंने ही ये वीडियो बनाई थी, और यहाँ पर आप नोटिस करोगे ये उसी वीडियो का स्क्रीनशॉट है, आप यहाँ पर देख भी सकते हो उस पर्टिकुलर वीडियो को जाके। यहाँ पर मैंने बोला था कि जो CUTOFF रहेगी 86 से 87 के आसपास रहेगी। मैंने कोई बहुत बड़ी रेंज नहीं दी, ऐसा नहीं बोल दिया कि आपको 90 से 100 के बीच में रहेगी, नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं कहा। 86 टू 87 के आसपास थी एंड उसी के आसपास यानी कि 88 ही यहाँ पे इस बार CUTOFF गई है। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर इतना एक्यूरेटली आपने कैसे प्रेडिक्ट कर दिया। देखो इसके पीछे का रीज़न है कि मैं हमेशा बात करता हूँ कि UPSC को ना चेंजिंग ट्रेंड्स के हिसाब से समझना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स ऐसे होते हैं मार्केट के अंदर जो कहीं ना कहीं ना CUTOFF इतनी वाइड रेंज में देते हैं। किसी ने तो मुझे ऐसा भी बताया था 95 टू 105 की CUTOFF दी थी। अब एक तो इतना अवे जाना प्लस इतनी बड़ी रेंज देके भी उसको ना कर पाना, ये क्या रीज़न है इसके पीछे का? रीज़न ये है कि एक तो चेंजिंग नीड्स को समझ नहीं पाए हैं कि एग्जाम कैसे कैसे चेंज हो रहा है। हमारी टीम ने देखा कि हाँ जीएस के अंदर थोड़ा सा ये दो हज़ार 21 के कंपैरिजन में थोड़ा सा ईजी था, बट सी सेट उसी तरह से था। एंड साथ ही साथ जो अलग अलग चीज़ें हैं, चाहे आप नंबर ऑफ सीट्स की बात कर लीजिए, उस हिसाब से हमने डिफिकल्टी लेवल के हिसाब से उसको अलाइन किया। जो लोग स्टैटिस्टिक्स समझते हैं वो इसको बेहतर समझ पाएंगे, क्योंकि मैंने इसके अंदर इस पर्टिकुलर CUTOFF को प्रेडिक्ट करने के अंदर एक्सेल शीट्स और स्टैटिस्टिक्स का काफ़ी यूज़ किया था एंड उस बेसिस के ऊपर मैं ये कहीं ना कहीं उसके आसपास आ पाया। मैं फिर से बता दूं, मैं कोई देखो मतलब ऐसा तो नहीं हूँ कि मैं आप क्लेम कर रहा हूँ कि हाँ बहुत सही प्रेडिक्ट किया, बट कहीं ना कहीं थोड़ा लॉजिक था, समझ पाए हो? तो हमें भी ये जो लॉजिक है ना अपनी स्ट्रेटजी के अंदर अप्लाई करना पड़ेगा। सर कैसे अप्लाई करना पड़ेगा, मैं समझाता हूँ। कोई भी पहले बात तो अपने दिमाग में लेके नहीं चलना कि मुझे इतने क्वेश्चन तो अटेम्प्ट करने हैं या इतने क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करने, नहीं, वो डिपेंड करता है कि उस दिन आपका एग्जाम कैसा आता है। अगर एग्जाम आपको बहुत डिफिकल्ट आता है तो डेफिनेटली उसकी CUTOFF नीचे आ जाएगी एंड आप ज़्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करोगे। पर अगर एग्जाम ईजी आता है तो आपको मैक्सिमम क्वेश्चन अटेम्प्ट करने पड़ेंगे, क्योंकि तभी आप CUTOFF को क्लियर कर पाओगे। पहली बात तो ये समझ आ गया। अब दूसरी चीज, काफी लोग ऐसा कह रहे हैं कि भैया अब CUTOFF 88 के आसपास है तो आप बस 45 क्वेश्चन ढंग से कराओ एग्जाम के अंदर और आपका हो जाएगा। देखो ऐसा नहीं होता, मैं आपको एग्जाम्पल समझाता हूँ। मान लो मैं आपको ना कोई इकोनॉमी का टेस्ट देता हूँ, मान लो आज हमने पढ़ा मॉनेटरी पॉलिसी, ठीक है सर। अब मॉनेटरी पॉलिसी पढ़ने के बाद मैंने आपको एक टेस्ट दिया, मान लो ये 20 क्वेश्चन का टेस्ट था, क्या आप 20 के 20 क्वेश्चन इसमें से ठीक कराओगे क्या? नहीं, हो सकता है कुछ आपसे गलती से गलती हो गई हो, ठीक है ना, कोई आपने मिस्टेक कर दी हो उसके अंदर, कई बार क्वेश्चन पढ़ने में कुछ गड़बड़ आ जाती है, हम जो समझ पाते हैं उसमें गड़बड़ आ जाती है। तो तब भी ना जब हमने जो टॉपिक पढ़ा अब हमारे दिमाग में है, उसी टाइम भी हम 20 में से 20 क्वेश्चन शायद ठीक करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो कहने का पॉइंट क्या है, एक्यूरेसी कभी भी 100% अचीव करना बहुत ही टफ चीज़ है, राइट। तो हम 45 क्वेश्चन जो कह रहे हैं कि हाँ 45 क्वेश्चन कर लो तो प्रीलिम्स निकल जाएगा, नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हमें एक अच्छे खासे अटेम्प्ट्स करने पड़ेंगे। मैं आपको एग्जांपल लेके चलता हूँ। जैसे मैं हमेशा आपको बात करता हूँ ना कि हमें राउंड्स के अंदर अपना एग्जाम को कहीं ना कहीं अटेम्प्ट करना चाहिए। तो पहले राउंड के अंदर हम क्या करते हैं, जनरली वो क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं जो हमें थोड़े आते होते हैं, ठीक है। अगर आप जैसे कई बार पॉलिटी के क्वेश्चन काफ़ी ईजी आते हैं, इकोनॉमी क्वेश्चन काफ़ी ईजी आते हैं, तो कहीं ना कहीं अगर आपकी तैयारी अच्छी है ना, आप रियलाइज करोगे कि पहले राउंड के बाद लगभग आप 40 क्वेश्चन को अच्छे से अटेम्प्ट कर पाओगे और यहाँ पर आपकी एक्यूरेसी भी अच्छी खासी होगी, हो सकता है 85% हो गया, इसके आसपास कहीं ना कहीं एक्यूरेसी होती है। तो हमें भी ना अपने क्वेश्चंस को उस हिसाब से अटेम्प्ट करना पड़ेगा। गेटिंग the point. तो ये ट्रैप में मत जाना कि 45 क्वेश्चन बस मुझे ढूंढने हैं 100 में से और उन्हीं 45 क्वेश्चन को करूंगा और मेरा प्रीलिम्स हो जाएगा। बहुत मुश्किल है, 100% एक्यूरेसी अचीव करना बहुत मुश्किल है। तो हमें ध्यान क्या रखना होगा, हम जाएंगे एग्जाम के अंदर, अगर लगेगा कि हाँ एग्जाम बहुत डिफिकल्ट है तो हम रैंडमली कुछ अटेम्प्ट नहीं करेंगे, ठीक है ना। ऐसा नहीं लेके चलेंगे कि हाँ इतने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने ही है इतने नहीं करने, नहीं। आपको उस टाइम के ऊपर एग्जाम को लेवल को देखते हुए, डिफिकल्टी लेवल को देखते हुए उस हिसाब से अपने आप को देखना है कि मैं कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकता हूँ, कितने नहीं कर सकता। पर ध्यान रखना राउंड वन के अंदर वो क्वेश्चन अटेम्प्ट करो जहां पर एक्यूरेसी आपकी काफी अच्छी है, जहां पर आप काफी हद तक श्योर हो, तो वो आपका एक अराउंड ना साठ सत्तर मार्क्स तो आपके यहीं से आ जाएंगे, साठ मार्क्स के आसपास। फिर राउंड टू के अंदर आपको कुछ वो क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं जहां पर मान लीजिए आप दो ऑप्शंस को कुछ हद तक एलिमिनेट कर पाए हो, ठीक है, या फिर कहीं ना कहीं आप कुछ लॉजिकल रीजनिंग अपना करते हुए, ठीक है ना, अपने कुछ अपना कैलकुलेटेड गेस लेते हुए आप उन क्वेश्चंस के आंसर तक कहीं ना कहीं पहुंच पा रहे हो। इनमें एक्यूरेसी जो होती है ना सेकंड राउंड के अंदर, वो 85% नहीं होगी, हो सकता है आपकी 75% हो, 65% हो, इसके आसपास हो। तो यहाँ पर थोड़े से और नंबर बढ़ेंगे। फिर आखिरी जो राउंड होगा ना, उसमें जो बाकी क्वेश्चंस बच गए उनको आप करोगे ट्राई करने की कि हाँ कुछ क्वेश्चन शायद यहाँ से भी मैं निकाल सकता हूँ। तो इस तरह से राउंड्स के हिसाब से कहीं ना कहीं अगर आप करोगे यूज तो आपके बेटर मार्क्स आने की यहाँ पे पॉसिबिलिटी है। बट मैं फिर से बता दूं कि अगर आपने यूपीएससी को समझा है तो ये डेफिनेटली आप समझ पाए होगे कि कुछ ऐसे साल रहे हैं जहां CUTOFF 115 भी गई है, कुछ ऐसे भी साल रहे हैं जहां पर CUTOFF 87 भी गई है। तो कभी दिमाग में ये नहीं लेके चलना कि मुझे इतने क्वेश्चन तो अटेम्प्ट करने ही हैं या ऐसा तो मुझे करना ही पड़ेगा या फिर मैं इतने क्वेश्चन करूंगा तो पक्का हो जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं होता। यूपीएससी की डिमांड को समझो, चेंजिंग नीड्स को समझो, and I am very sure कि अगर आप इन चीज़ों को समझोगे you will realise कि आपका इस बार का एग्जाम या जब भी आप एग्जाम देना चाहते हो उसको अच्छे से क्रैक कर पाओगे। ये CUTOFF का रीज़न यही था, कहीं ना कहीं एक्चुअल CUTOFF को जो प्रोडिक्ट करने का रीज़न यही था, क्योंकि हम उसको बहुत ही पास में उसके हम समझ पाए थे यूपीएससी की डिमांड को। गेटिंग द पॉइंट? तो ये चीज़ें आपको अच्छे से ध्यान में रखनी है। साथ में देखो हमारी टीम की तरफ से बहुत सारी जैसे प्रीलिम्स रिवीजन वीडियोस हैं वो भी प्रोवाइड करी गई हैं, बहुत सारे टॉपर्स ने उसको यूज़ किया है, ठीक है, जैसे आपने एग्जांपल्स देखे होंगे। उसी तरह से हमारी OnlyIAS कम्युनिटी मेंबर से टॉप टेन के अंदर पांच रैंकर्स हैं जिन जो हमारी OnlyIAS कम्युनिटी मेंबर से जुड़े हुए थे। ओवरऑल अगर हम बात करें तो ढाई सौ से भी ज़्यादा कहीं ना कहीं सिलेक्शंस हैं जो इस बार हमें देखने को मिली हैं। इनके पीछे का रीज़न यही है कि इन्होंने यूपीएससी की डिमांड को समझा, उसके आप हिसाब से अपने आप को अलाइन करते रहे। तो आपको भी यही इंश्योर करना है कि आप भी अपने आप को इस चीज़ के साथ अलाइन रखो, अपनी प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी को समय के साथ बदलते रहो, ताकि इंश्योर किया जा पाए कि जैसे जैसे यूपीएससी है हम उससे उसके साथ मिलके काम करें, ठीक है ना। तो I hope आपको आज का सेशन बहुत अच्छे समझ आया होगा। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। This it for this video, good bye and good luck.